Hello everyone, welcome to my Technology Friends. आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे C program to calculate gross salary of an employee. तो किसी भी एम्प्लॉय का Gross Salary कैसे फाइंड आउट करेंगे। तो Gross Salary जो होता है हमारा, सबसे पहले हम लोग बेसिक सैलरी को देखेंगे। बेसिक सैलरी जो हमारा जो होता है, जो कि सैलरी का एक ही एक पार्ट है, उसके साथ साथ आपका एच आर ए होता है, house rent allowance, D A होता है, टी ए होता है, एम ए मेडिकल अलाउंस, इन सबको मिलाकर ऐड करके एक फाइनल हमारा Gross Salary क्या होता है, तैयार होता है और वही सैलरी हमें मिलता है। तो C program में आज हम लोग इसी को देखेंगे, इसी का प्रोग्राम आज हम लोग बनाएँगे। तो सबसे पहले यहाँ पे hash include studio dot H, hash include conio dot H, ये हमारा हेडर फाइल है जो कि हमें सी में हमें स्कैनएफ और प्रिंटफ के लिए हमें यूज़ करना है। Studio I O dot H, void means, ठीक है, ओपनिंग हमारा हो जाएगा। यहाँ पे हम C L R S C R S screen को क्लियर करने के लिए हम लोग यूज़ करेंगे। और यहाँ पे हम लोग वेरिएबल जो डिक्लेयर करेंगे वो सबसे पहले हम लोग डिक्लेयर करेंगे बेसिक सैलरी। हम अपने आउटपुट विंडो में हम ऐसा इमेजिन करें कि आउटपुट विंडो में हम क्या इनपुट करेंगे, बेसिक सैलरी, और हमें सी क्या करेगा, कैलकुलेट करके देगा Gross Salary. इसमें हम हाउस रेंट अलाउंस का एक क्राइटेरिया देंगे, टीए का देंगे, एमए का देंगे, डीए का देंगे, सब कुछ मिलाकर सबका क्राइटेरिया क्या होगा यहाँ पे डिफाइन किया जाएगा और उसके अकॉर्डिंग हमारा Gross Salary क्या होगा यहाँ पे फाइंड आउट किया जाएगा। तो यहाँ पे बेसिक सैलरी नाम का, यहाँ पे बेसिक और अंडर स्कोर और सैलरी यहाँ पे क्या कर रहे हैं हम, यहाँ पे एक वेरिएबल यहाँ पे डिक्लेयर कर रहे हैं जो कि एक फ्लोट के फ्लोट डेटा टाइप यूज़ करेंगे। फ्लोट डेटा टाइप इसलिए हम लोग यूज़ कर रहे हैं कि इंटीजर जो होता है वो पॉजिटिव और नेगेटिव वैल्यू को ही करता है। इंटीजर कभी भी डेसिमल वैल्यू को शो नहीं करेगा। तो डेसिमल वैल्यू को शो करने के लिए हम लोग फ्लोट डेटा टाइप हम लोग यूज हम लोग करते हैं। तो float basic salary comma G salary, G salary का मतलब क्या होता है, Gross Salary, comma H R A, D A, M A और टी ए, ये सब कुछ हर एक कंपनी में आपको बेसिक सैलरी के साथ साथ आपको ये एडिशनल आपको दिया जाता है। तो D A, M A, D A का मतलब होता है डियरनेस होता है, डियरनेस अलाउंस, एम ए का मतलब होता है मेडिकल अलाउंस और टी ए का मतलब होता है ट्रैवलिंग अलाउंस। अब सबसे पहले हम यहाँ पे करेंगे एक मैसेज को यहाँ पे प्रिंट कराएँगे कि इंटर बेसिक सैलरी। तो यहाँ पे प्रिंट एफ में हम यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। तो हमारा house rent H R A हमारा हाउस रेंट हो जाएगा, डी ए जैसे आपका हाउस रेंट अगर आपका फोर्टी परसेंट है, है ना, तो फोर्टी परसेंट जो होगा आपका हाउस रेंट होगा, डी ए होगा आपका डियरनेस अलाउंस, एम ए होगा आपका मेडिकल। तो यहाँ पे मैं सब कुछ यहाँ पे लिख रहा हूँ, ठीक है। एच आर ए का मतलब क्या होता है, हाउस रेंट अलाउंस, ठीक है ना, हाउस रेंट अलाउंस हमारा क्या होगा, एच आर ए। अगर बात करें टी ए का तो टी ए हमारा हो जाएगा ट्रैवलिंग अलाउंस, ठीक है। और एम ए अगर बात करें तो एम ए का होता है मेडिकल अलाउंस और डी ए का होता है क्या, डियरनेस अलाउंस हमारा ये होता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे हमारा सब कुछ हम लोग को समझ में आ गया कि एच आर ए क्या है, डी ए क्या है, एम ए क्या है, टी ए क्या है, ये सब कुछ हमें अंडरस्टैंड हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे एक मैसेज को यहाँ पे क्या करेंगे हम, हम क्या करेंगे, बेसिक सैलरी इनपुट कराएंगे। तो इनपुट कराने से पहले हम यहाँ पे एक मैसेज शो करना चाहते हैं, तो यहाँ पे लिखेंगे print F enter basic salary, ठीक है, इंटर बेसिक सैलरी यहाँ पे होगा, ठीक है, इक्वल टू डबल कोट, और यहाँ पे सेमी कॉलम से क्या करेंगे, इसको टर्मिनेट कर देंगे। तो सेमी कॉलम से इसको टर्मिनेट होगा। उसके बाद यहाँ पे scan F function, scan F हम यहाँ पर यूज़ करेंगे कि बेसिक सैलरी को इनपुट कराना है तो फ्लोट डेटा टाइप हम यूज़ कर रहे हैं। तो फ्लोट डेटा टाइप का फॉर्मेट स्पेसिफायर जो होता है वो परसेंट एफ होता है, जो कि हम लोग आगे इसको हम लोग देखेंगे। तो देखिए सपोज मेरा बेसिक सैलरी जो किसी कंपनी में मुझे बेसिक सैलरी मिल रहा है फिफ्टीन थाउजेंड, ठीक है, तो बेसिक सैलरी जो कि मेरा जो है वो पंद्रह हज़ार ही है। उसके साथ मुझे एच आर ए का सुविधा मुझे मिल रहा है, डी ए का सुविधा मुझे मिल रहा है, एम ए का सुविधा मुझे मिल रहा है। और ये कंपनी पे डिपेंड करता है कि, कि एच आर ए आपको कितना देती है, हाउस रेंट अलाउंस को कितना देती है, डी ए कितना देती है, एम ए कितना देती है, टी ए कितना देती है, ये सब कुछ उसका है। जी एस यानी कि जी सैलरी का मतलब होता है Gross Salary, जो टोटल सैलरी हमें कम्प्लीटली हमें ये मिलता है। तो अब यहाँ पे स्कैनएफ यहाँ पे हम लोग ले लेते हैं, ठीक है। तो स्कैनएफ से हम बेसिक सैलरी क्या करेंगे, हम यहाँ पे इनपुट हम यहाँ पे कराएंगे। तो यहाँ लिख, तो हम लिखेंगे scan F percent F, percent F मतलब फ्लोट डेटा टाइप हमने यूज़ किया है। इंट अगर हम लेते हैं तो परसेंट डी लेते हैं, अगर कैड होता तो परसेंट सी लिया जाता। तो percent F double quote comma basic salary यानी कि बेसिक अंडर स्कोर सैलरी जो हमारा वेरिएबल हमारा हमने बनाया है। अब यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करेंगे, एच आर ए का जो है हम यहाँ पे वैल्यू निकालेंगे, डी ए का निकालेंगे, एम ए का निकालेंगे और टी ए का निकालेंगे। तो एच आर ए जो हमें जो मिल रहा है वो हमारा फोर्टी परसेंट है, यानी कि हमारा जो सैलरी का फोर्टी परसेंट हमारा क्या मिल रहा है, हमें एच आर ए मिल रहा है। डी ए जो हमें जो मिल रहा है, ठीक है, देखिए एच आर ए जो हमारा जो है वो क्या है, हमारा फोर्टी परसेंट है, डी ए हमारा थर्टी परसेंट है, एम ए जो हमारा जो है यानी कि मेडिकल अलाउंस जो है, है ना, आपको कंपनी आपको मेडिकल का भी खर्चा आपको देगी, ट्रैवलिंग करने का भी खर्चा आपको देगी, जो कि ट्वेंटी परसेंट है, टी ए आपका टेन परसेंट है।
ये अपना एक, मैंने एक एग्जांपल आपको बताया है, ज़रूरी नहीं कि हर एक कंपनी का ये अपना रूल है, हर एक कंपनी का डिफरेंट डिफरेंट कंडीशन और क्राइटेरिया है क्योंकि एम्प्लॉय को वो कंपनी प्रोवाइड करती है। तो एच आर ए हमारा forty percent, D A thirty, M A medical allowance twenty और टी ए हमारा टेन परसेंट। तो अब यहाँ पे एच आर ए अगर आपको फाइंड आउट करना है कि एच आर ए का वैल्यू क्या आएगा, तो यहाँ पे H R A equal to क्या करना होगा आपको, बेसिक सैलरी, ठीक है, बेसिक सैलरी आपको इंटू, ठीक ना, बेसिक सैलरी इंटू आपको क्या करना होगा, बेसिक सैलरी इंटू और आपका जो एच आर ए का जो आपका जो वैल्यू आपका है, ठीक है। तो एच आर ए हमारा कितना है, हमारा फोर्टी परसेंट है, तो यहाँ पे हम जीरो पॉइंट फोर भी इसको हम लोग लिख सकते हैं। तो जितना हमारा सैलरी है उस सैलरी से हम फोर्टी परसेंट क्या कर लेंगे, हम लोग यहाँ से फाइंड आउट करेंगे, तो हमारा क्या निकल जाएगा, हमारा निकलेगा एच आर ए यानी कि हाउस रेंट अलाउंस हमारा निकल जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हमने एच आर ए को क्या कर लिया, हमने फाइंड आउट कर लिया। अब हम लोग किसको निकालेंगे, डी ए को। तो डी ए को निकालने के लिए फिर से हम लोग यहाँ पे basic underscore salary into क्या करेंगे, जीरो पॉइंट थ्री करेंगे, तो हमारा क्या निकल जाएगा, हमारा डी ए का जो वैल्यू है वो हमारा निकल जाएगा। यानी कि जितना हमारा सैलरी है उसी सैलरी में से हमें क्या करना है, हमें H R A find out करना है, डी ए फाइंड आउट करना है, ठीक है। इन सभी को निकाल कर और उसके बाद लास्ट में हम क्या करेंगे, इसको एडि इसको एडिशन कर देंगे, सम कर देंगे। तो M A equal to basic underscore salary into zero point क्या कर देंगे यहाँ पे, two into zero point two हमारा हो जाएगा, जीरो पॉइंट टू, ठीक है। तो जीरो पॉइंट टू यानी कि क्या हो गया यहाँ पे, ट्वेंटी डिवाइडेड यहाँ पे हंड्रेड। फिर टी ए है basic salary, basic underscore salary into, ठीक है, basic salary into zero point क्या, जीरो पॉइंट टी ए है टेन परसेंट, तो जीरो पॉइंट वन यहाँ पे इंटू जीरो पॉइंट वन यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा। तो इस तरीके से हमने एच आर ए निकाला, डी ए निकाला, एम ए निकाला, टी ए निकाला, ये सब कुछ हमने फाइंड आउट कर लिया। अब हम फाइनली क्या करेंगे, यहाँ पे Gross Salary को क्या कर देंगे, यहाँ पे फाइंड आउट करेंगे। तो Gross Salary कैसे निकलेगा, तो आपका जो बेसिक सैलरी है वो और जो H R A, D A, M A, T A, ये जो भी आपने निकाला, इन सबको क्या कर देंगे हम, इसको ऐड कर देंगे। तो जी एस क्या होगा हमारा, यानी कि Gross Salary, जी सैलरी हमारा नाम से हमने वेरिएबल डिक्लेयर किया है, तो यहाँ पे जी सैलरी तो जी सैलरी इक्वल टू, ठीक है, जी सैलरी इक्वल टू यहाँ पे बी सैलरी, ठीक है, यानी कि जो बेसिक सैलरी हमारा जो होता है, बेसिक सैलरी हमारा कितना है, पंद्रह हज़ार है, तो बेसिक सैलरी हमारा पंद्रह हज़ार निकल के आया। एच आर ए हमारा जो है ज़ीरो पॉइंट फोर परसेंट है, यानी कि ठीक है, तो basic salary plus H R A plus D A plus M A plus T A, इन सभी को क्या करेंगे, ऐड करेंगे तो हमारा क्या निकल जाएगा, Gross salary यानी कि जी सैलरी निकल जाएगा। अब हम इसी जी सैलरी को क्या करेंगे, प्रिंट करा देंगे, यानी कि लिखेंगे प्रिंट एफ, ठीक है, प्रिंट एफ डबल कोट, और यहाँ पे अब हम चाह रहे हैं कि सारे का वैल्यू भी यहाँ पे क्या हो, प्रिंट हो। एच आर ए का कितना वैल्यू हम देखना चाहते हैं कि हमें हमें एच आर ए का कितना हमें सैलरी का हमें हाउस रेंट अलाउंस मुझे कितना मिला, डी ए मुझे कितना मिला, मेडिकल अलाउंस कितना मिला, टी ए कितना मिला, और लास्ट में हम सब कुछ कैलकुलेट करके Gross salary हम देखना चाहते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम हाउस रेंट अलाउंस को कंपाइल कर लेते हैं पूरे प्रोग्राम को, अल्ट प्लस एफ नाइन, और उसके बाद फिर यहाँ पे ठीक है, और उसके बाद फिर यहाँ पे क्या करेंगे, रन कर देंगे फाइनली, कोई भी एरर नहीं है। तो इंटर बेसिक सैलरी सपोज हम यहाँ पे दे रहे हैं, तो जैसे यहाँ पे हम बेसिक सैलरी देते हैं पंद्रह हज़ार, और फिफ्टीन थाउजेंड अगर हम बेसिक सैलरी इनपुट करा रहे हैं तो हमारा हाउस रेंट अलाउंस कितना हो गया, सिक्स थाउजेंड हो गया। तो पंद्रह हज़ार का फोर्टी परसेंट का जो हमारा जो आया वो छः हज़ार रुपया हमारा हाउस रेंट अलाउंस आ गया। तो सैलरी में हमारा पंद्रह हज़ार तो मुझे मिलेगा ही, प्लस आपको छः हज़ार एडिशन एडिशनल आपको मिलेगा जो कि हाउस रेंट कहलाएगा। फिर उसके बाद मेडिकल, ठीक है, सॉरी डियरनेस अलाउंस है, तो dearness allowance equal to percent F. अब यहाँ पे परसेंट एफ क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे हमने क्या किया है, फ्लोट, जो भी वैल्यू है फ्लोट के द्वारा हमने डेटा टाइप हमने डिफाइन किया था, तो फ्लोट के साथ हम लोग करेंगे। तो डियरनेस अलाउंस, अब हम एक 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 करके सभी वैल्यू को क्या करेंगे, यहाँ पर प्रिंट करा देंगे। Medical allowance percent F double quote comma M A semi colon, फिर प्रिंट एफ करेंगे यहाँ पे, ठीक है, प्रिंट एफ यहाँ पर हो जाएगा। फिर travelling allowance, travelling allowance equal to equal to percent F double quote comma क्या टी ए। तो इस तरीके से हमारा एच आर ए निकल गया, डी ए निकल गया, एम ए निकल गया, टी ए निकल गया, इन सभी का वैल्यू भी हमारा क्या हो जाएगा, आउटपुट स्क्रीन पे प्रिंट करेगा।
ठीक है, सबको बैक स्लैश एन भी यहाँ पे यूज़ करेंगे। अगर बैक स्लैश एन हम यूज नहीं करते हैं तो जो भी स्टेटमेंट हम लिख रहे हैं वो सारा स्टेटमेंट क्या होता है, एक ही लाइन पे प्रिंट करेगा। तो हर एक लाइन में प्रिंट कराने के लिए हम लोग क्या करेंगे, बैक स्लैश एन यूज करेंगे, यूज़ कर लेंगे। तो इंटर कर रहे हैं बेसिक सैलरी फिफ्टीन थाउजेंड। तो देखिए हमारा house rent allowance six thousand in हमारा फाइंड आउट हो गया। Dearness allowance four five zero zero यानी पैंतालीस सौ रुपया हमारा वो मिला। मेडिकल का हमें तीन हज़ार रुपया मिल गया। ट्रैवलिंग का हमें हमारा टोटल यहाँ पे कम हो गया। अब यहाँ पे फाइनली अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, प्रिंट एफ Gross Salary को क्या कर देंगे, यहाँ पर हम यहाँ पे फाइंड आउट कर देंगे। ठीक है, तो Gross Salary हमारा जो क्या होगा, तो gross salary equal to percent F double quote comma gross salary S A L A R Y, ठीक है, Gross Salary semi colon से इसको क्या करेंगे, टर्मिनेट कर देंगे। ठीक है, अब यहाँ पे बेसिक सैलरी यहाँ पे हम इनपुट कर रहे हैं, ठीक ना। जैसे हमने सपोज इनपुट कराया ट्वेंटी थाउजेंड, बीस हज़ार सैलरी है, तो बीस हज़ार सैलरी का हाउस रेंट कितना आया, आठ हज़ार, डियरनेस छः, मेडिकल चार हज़ार, ट्रैवलिंग अलाउंस दो हज़ार और टोटल हमारा जो आया सैलरी वो चालीस हज़ार रुपया हमें मिल गया। फिर से कंपाइल कर रहे हैं, पंद्रह हज़ार, हाउस रेंट अलाउंस छः हज़ार, डियरनेस पैंतालीस सौ, मेडिकल तीन हज़ार, इन सब मिलकर हमारा फाइनली कंप्लीट यहाँ पे हो गया। बेसिक सैलरी अगर हम देते हैं तीस हज़ार रुपया, तो तीस हज़ार का बेसिक सैलरी इनपुट कर रहे हैं तो हमारा टोटल Gross Salary कितना आया, साठ हज़ार रुपया हमारा कंप्लीट हुआ। इसमें ट्रैवलिंग तीन हज़ार मिला, मेडिकल छः, डियरनेस नाइन थाउजेंड और हाउस रेंट ट्वेल्व थाउजेंड हमें मिली है। तो टोटल हमारा साठ हज़ार रुपया हमारा Gross Salary हमें कंप्लीट। तो ये जो Gross Salary जो हुआ, ये Gross Salary हमें फाइनल हमारा सैलरी हमारा होता है। I hope आपको वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।